हेलो मेरे Epik Developers, आज की वीडियो हम सीखने वाले how to access nested arrays, ठीक है, एक्सेसिंग Nested Arrays. पिछले वीडियो में हमने किया था कि कैसे हम किसी ऑब्जेक्ट को एक्सेस कर सकते हैं। इस वीडियो में हम करेंगे कि किसे हम, कैसे हम किसी नेस्टेड एरे को ऑब्जेक्ट कर सकते हैं। सो, जैसा कि आप देख सकते हो ये फर्स्ट एरे है, फिर उसके बाद एक सेकंड सेकंड ऑब्जेक्ट आ गया, ऑब्जेक्ट के अंदर जो एक प्रॉपर्टी लिस्ट उसके अंदर फिर एक और एरे आ गया। अब एरेज को कैसे एक्सेस करना है, ठीक है, हमें तो पता है कि डॉट नोटेशन करके हम उसको एक्सेस कर सकते हैं ऑब्जेक्ट को, लेकिन एरेज के लिए हम यूज करते हैं इंडेक्सिंग। तो अब इंडेक्सिंग के लिए फिर यहाँ पे तो लाइक अगर एरे के अंदर एरे होता है तब तो हम मल्टी डायमेंशनल एरे करके मतलब यूज करके उनसे रैक कर सकते, सॉरी मतलब कि एक्सेस कर सकते। जैसे कि जो भी एरे होता था तो हम क्या करते थे, वहाँ पे एरे का नाम लिखते थे, इंडेक्स पहले वाला मतलब फर्स्ट एरे, फिर सेकंड, सेकंड एरे और इस हिसाब से थर्ड एरे, जो भी मतलब जितने भी डायमेंशंस वाला एरे होता था जितने भी। सो, लेकिन यहाँ पे तो ऑब्जेक्ट्स भी है, एरेज भी है। अब इसको कॉम्प्लेक्स एरेज को कैसे नेस्टेड करते हैं? As we have seen in earlier example, objects can contain both nested objects and nested array. जैसा कि हमने पहले देखा कि जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उसमें नेस्टेड ऑब्जेक्ट्स भी हो सकते हैं, मतलब ऑब्जेक्ट के अंदर ऑब्जेक्ट भी हो सकते हैं और ऑब्जेक्ट के अंदर एरे और उसके अंदर ऑब्जेक्ट, जो भी जैसे भी सिस्टम चलना चाहे। सिमिलरली उसी तरह से to access nested objects, array brackets notation can be change to access nested array. उसी तरह से हम क्या बोलते हैं, एरे ब्रैकेट नोटेशन का यूज कर सकते हैं, एरे ब्रैकेट नोटेशन चेंज का, चेन का। चेन मतलब कि जैसे हम directly bracket bracket multiple times लिखते हैं या फिर डॉट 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 नोटेशन के बाद uh, करते जाते हैं, ठीक है, तो वो हम एक तरह से चेन कर रहे हैं, उसको जोड़ रहे हैं। सो, उसी तरह से हम नेस्टेड एरे को दे एक्सेस कर सकते हैं। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि एक अवर पेट एक एरे है, उसके अंदर ऑब्जेक्ट आगे दोनों देख सकते हो, कैट डॉग करके। <coughs> अब यहाँ पे पहले जब हम ये रन करेंगे अवर पेट्स, तो अवर पेट्स चले गया। अब उसमें हम हमने क्या किया, जीरो पोजीशन, तो जीरो पोजीशन मतलब ये वाला फर्स्ट ऑब्जेक्ट, जो भी फर्स्ट ऑब्जेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होती है, तो ये फर्स्ट वाला पोजीशन आ गया, ये आ गया सेकंड पोजीशन। तो हमने जब सिर्फ हम रन करेंगे अवर पेट जीरो, तो ये वाला एक्सेस हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमें, अगर मैं कंसोल डॉट लॉग करूंगा तो ये शो होगा। अब मेरे को क्या करना है, डॉट नेम्स में चलेगा। डॉट क्यों किया, क्योंकि ऑब्जेक्ट आ गया। अब ऑब्जेक्ट की वजह से हमने डॉट वाले में चले गए, ठीक है। डॉट नोटेशन स्टार्ट कर दिया ऑब्जेक्ट को एक्सेस करने के लिए। ऑब्जेक्ट को कैसे हम एक्सेस करते हैं, या तो डॉट से या तो फिर स्क्वायर ब्रैकेट से, राइट। सो अब हमने डॉट नोटेशन लगाया, एरे का नाम लिखा डॉट नेम्स, और हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, हम यहाँ पे हम जो भी यहाँ पे डॉट नेम्स को एक्सेस करके, अब इसकी ये भी एक और एरे है, अब इस, इसकी वैल्यूज भी एरेज में, तो इसकी वैल्यू में जो भी फर्स्ट इंडेक्स पे, फर्स्ट इंडेक्स मतलब जीरो वन टू, तो मतलब कि ये वाला एक्सेस हो जाएगा, ठीक है। अब हम इसको आ, मैं आपको शो करके भी दिखा देता हूँ। कंट्रोल सी, और यहाँ पे हम आगे कंट्रोल we कर दिया, और हमने इस लास्ट लाइन को रन, कंट्रोल सी, ठीक है। सो ये वाला हमारा आ गया, कंसोल डॉट लॉग करूँगा मैं, कंसोल डॉट लॉग। सो ये अब किया तो जैसा कि मैंने बोला फ्लफी हो गया। अब अगर ये इसको इंडेक्स करेंगे, मतलब कि ये था जीरोथ पोजीशन में, ये आ गया फर्स्ट पोजीशन में, तो फर्स्ट पोजीशन में नेम्स में जाएंगे और उसके जीरोथ इंडेक्स करेंगे तो ये आ जाएगा स्पॉट, ठीक है। सो इसको भी कॉपी करके मैं आपको शो कर देता हूँ। मैंने आपको आंसर पहले ही बता दिया, लेकिन चलिए देख भी लेते हैं। सो स्पॉट आ गया, ठीक है। सो पता चल गया कैसे एक्सेस करते हैं। अब हम अपना जैसे ही असाइनमेंट करेंगे तब आपको क्लियर हो जाएगा, लेकिन अगर आपको ऑलरेडी समझ आ चुका है, मैं बोलता हूँ एक बार वीडियो को पॉज करके ट्राई कर लो, ठीक है। सोल्यूशन तो मैं दे ही नहीं वाला हूँ। पॉज कर लिया, ओके, आई होप आपने पॉज करके कर लिया होगा, नहीं किया होगा तो कोई भी टेंशन नहीं है, मैं इधर ही हूँ, सो डोंट वरी। नाउ अब हमें क्या करना है, using dot and bracket notation, dot और ब्रैकेट नोटेशन का इस्तेमाल करके set the variable second tree, ठीक है। जो ओके, मैंने ज़्यादा ही कुछ हटा दिया ना, हाँ मैं भी सोचा कुछ तो गड़बड़ कर दी। सो, यहाँ पे इन्होंने बोला है कि जो ये सेकेंड ट्री वेरिएबल है इसको एक्सेस करो कैसे, uh, नहीं, use set the variable second tree to the second item in the trees. जो सेकेंड आइटम ट्रीज में जो सेकेंड आइटम है ये आ गया ट्रीज, इसका जो सेकेंड आइटम है मतलब कि मेरे हिसाब से पाइन को एक्सेस करने बोल रहे हैं <coughs> फ्रॉम माई प्लांट्स, ठीक है। सो माई प्लांट से अब देखते हैं अगर ये सही बोल रहे थे या नहीं। <coughs> सेकेंडरी, ओके। सो मैं इसको हटा देता हूँ और डायरेक्टली यहाँ पे मैं वैल्यू करूँ। कैसे एक्सेस करेंगे, माई प्लांट्स, पहले एरे का नाम आ जाएगा, ठीक है। अब इंडेक्स कर दिया, इंडेक्स में ये कौन सी नंबर पे, सेकंड पे, ठीक है। तो मतलब कि सेकंड पोजीशन में, मतलब कि इसका इंडेक्स है वन। सो फर्स्ट इंडेक्स पे आगे अब क्या करेंगे हम, आप चाहो तो डॉट नोटेशन का भी इस्तेमाल कर सकते हो, नहीं तो मैं एक बार देखना चाहता हूँ कि इस हिसाब से हम कर सकते हैं। नहीं, लिस्ट और उसके अंदर इंडेक्स कौन सा, आ, उसके अंदर था, आ, यहाँ पे आ गया एरे है ना, तो ये आ गया वन। लेट्स सी सही आंसर रहता है नहीं। ओके ये नहीं चला, एक बार देखते हैं हम डॉट नोटेशन का यूज़ करके कर सकते हैं। Okay dot list, list, okay show तो ऐसे भी नहीं होगा ना। हाँ रुको, मेरे को कंसोल डॉट लॉग करना पड़ेगा, console dot log second tree, ठीक है। सो सेकेंड ट्री था पाइन, पाइन को ही देना था हमने। एक बार मैं इसको फिर भी चेक करना चाहूँगा कि ये इंडेक्सिंग के साथ होगा नहीं होगा, डॉट के साथ नहीं होगा, डॉट अगर मैं हटा देता हूँ तो ओके नहीं। सो हमें डॉट के साथ नहीं, मतलब डॉट यूज़ करना ही पड़ेगा। सो अगर ऐसे में अब यहाँ पे क्वेश्चन, हमारा टेस्ट तो पास हो चुका है, लेकिन खुद से सोचने वाली बात है कि अगर हमें कभी स्पेस वाला आ जाए तो हम क्या करेंगे, वहाँ पे डॉट मेथड तो यूज़ नहीं कर सकते हैं, राइट। सो उसके लिए क्या करेंगे। सो चलो वो तो बात की बात है, हमारा यहाँ पे पहले ओके यहाँ पे पहले टेस्ट फिर से पास कर लेते हैं। सो डॉट लिस्ट और उसकी इंडेक्स थी वन ठीक है? सो आंसर तो पाइन आ गया चेक कर लेते हैं। टेस्ट पास हो चुका है। सो नेक्स्ट video में मिलता हूँ। जो भी डाउट्स हो क्वेश्चन हो कमेंट करके नीचे पूछ सकते हो। और ये वाला जो मेरा डाउट था, अगर आपको आंसर पता है तो आप बोल सकते हो, नहीं तो हम आगे की वीडियोस में सीख ही लेंगे कि वो कैसे कर सकते हैं, ठीक है? बाय।